आपको यह समझना चाहिए। देखिए, एक चीज तो यह है कि आपने दुनिया को देखा नहीं है। आपने इसे केवल वैसा देखा है जैसी ये आपके मन के आईने में दिखाई देती है। हाँ, आप दुनिया को वैसी नहीं देख रहे हैं जैसी कि ये है। आप इस दुनिया को इंसानी मन के एक आईने में देख रहे हैं जो कि एक खास तरह से विकृत होता है। अगर आप एक टिड्डे होते तो आप दुनिया को बहुत अलग तरीके से देखते। अगर आप कोई दूसरा जीव होते तब आप दुनिया को बिल्कुल अलग तरह से देखते। तो आपका आईना एक विशेष स्तर का पूर्वाग्रह है। सारे प्राणियों के बीच क्रमिक विकास का मतलब यह हुआ कि एक स्तर पर आपका आईना उन आईनों की तुलना में कहीं ज्यादा समतल है जो कि दूसरे प्राणियों के मन में होता है। मान लीजिए यहां एक बाघ होता, मैं जानवरों की बात कर रहा हूं। अगर यहां एक बाघ होता, वो ऐसे देखता, डिनर, नाश्ता, लंच, वो इसके आगे नहीं सोच सकता क्योंकि उसका आईना ही ऐसा है। उसके मन का आईना उसको केवल भोजन दिखाता है। दूसरे प्राणियों की तुलना में इंसान के पास एक बेहतर समतल आईना होता है, पर यह विकृत हो सकता है। यह इस बात पर निर्भर करता है कि हमने जीवन में कितनी तरह के पूर्वाग्रह और पहचानें जमा कर रखी हुई हैं। अगर आपने किसी चीज के साथ बहुत गहरी पहचान जोड़ रखी है तो आप चीजों को वैसे नहीं देखते जैसी वो हैं। आपके मन में हर चीज विकृत हो जाती है। लेकिन अगर हम अगर हम इस पर काम करें, अगर हम अपने मन को पर्याप्त पॉलिश करें, तो ये एक समतल आईना बन सकता है। इतना कि वो हर चीज को वैसे ही दिखाएगा जैसी कि वो है, लेकिन फिर भी एक आईना वाकई किसी चीज को पकड़ कर नहीं रखता।
अगर आप एक पुराने आईने को देखें जो कि 500 साल या 200 साल पुराना हो या जितना भी पुराना हो, शायद लाखों अलग अलग चेहरे उस आईने में देखे गए हों, लेकिन उन चेहरों का
Maybe a million different of any of
कोई नामो निशान उस शीशे में नहीं रहता, क्योंकि आईना बस परावर्तित करता है। इसी तरह आपका मन बस उसी चीज को दिखाता है जिसे आपकी पाँच इंद्रियाँ अभी ग्रहण कर रही हैं। यह हर चीज को दर्शाता है, जरूरी नहीं कि जैसी वो है, लेकिन यह हर चीज को दर्शाता है सिवाय आपके। आप आईने के सामने कभी नहीं आ सकते, क्योंकि आप हमेशा आईने के पीछे होते हैं। आप कभी भी आईने के सामने की सतह पर नहीं आ सकते, आप केवल आईने के पीछे होते हैं।
you're only
तो इसका मतलब यह है कि आप दुनिया को कभी वैसा अनुभव नहीं करते जैसी कि वो है, और ना ही कभी आप उसका अनुभव करते हैं जो आईने के पीछे होता है। पूरा जीवन बस आईने में आने वाली उन तमाम तस्वीरों को देखने में चला जाता है जिनका उस पर एक निशान तक नहीं पड़ता।
just
यही वजह है
why
कि 80 प्रतिशत से ज्यादा लोगों को मृत्यु के समय अगर आप उन पर सावधानी से गौर करें तो आप देखेंगे कि वो हैरान होते हैं, क्योंकि वो जैसे ही ये होना शुरू होता है, जब वो पल आता है जहाँ जीवन को देखने का आपका नजरिया खत्म होने वाला होता है, तब अचानक आपको एहसास होता है कि आपने तो इसे कभी जिया ही नहीं, आपने शुरुआत ही नहीं की, और ये लोग कह रहे हैं कि ये खत्म हो गया। आप देखेंगे कि वो लोग जिनके अनुभव तीव्र रहे हैं, जरूरी नहीं कि ऐसा उनके आत्मज्ञान या किसी और चीज की वजह से है। मान लीजिए उन्हें जीवन में बहुत शक्तिशाली हालातों या घटनाओं की वजह से बहुत तीव्र अनुभव हुए हैं। हो सकता है कि ऐसा युद्ध और क्रांति
maybe wars and revolutions and
और चरम स्थितियों या फिर दुर्घटनाओं की वजह से हो। कठिन हालातों में जहाँ सोचने का कोई वक्त नहीं था, सिर्फ एक बहुत बड़ा नाटक चल रहा था, जहाँ कई मायनों में मन का आईना टूट गया और किसी वजह से कुछ और बड़ा घटित हो गया, चाहे वो सुखद रहा हो या दुखद, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
where
आप देखेंगे कि केवल यही लोग हैं जो या तो आनंद में मरेंगे या पीड़ा में, बाकी सारे हैरानी में मरते हैं।
die in
अगर किसी बीमारी या किसी शारीरिक स्थिति के कारण कोई शारीरिक कष्ट भी है तो भी, पर जब वो पल आता है तो आप देखेंगे कि एक घबराहट होती है, क्योंकि अचानक आपको आखिरी पल में यह एहसास होता है कि आपने कभी शुरुआत ही नहीं की और यह खत्म हो रहा है। तो आपको या तो सृष्टि को वैसे ही देखना चाहिए जैसी ये है, या आपको आईने के पीछे वाले का अनुभव करना चाहिए। हम्म? अगर ये दोनों चीजें नहीं हुई तो आपने जो कुछ भी देखा है वो बस आईने पर दिखने वाली तस्वीरें थीं। ये जीवन नहीं है। जीवन में पकड़ के रखने लायक कुछ नहीं है। जीवन में कोई जड़ें नहीं होती। ये बस बीतता जा रहा है। ज्यादातर लोगों के लिए
And the activity
मन और शरीर की गतिविधियाँ ही इकलौती संतुष्टि होती है, क्योंकि वो अपने होने के आनंद को नहीं जानते।
only satisfaction. So,
तो हम आईने को तोड़ना नहीं चाहते, हम आईने को बनाए रखना चाहते हैं, लेकिन हम आईने के पीछे निकल जाने का तरीका जानना चाहते हैं। हम ऐसा करें, सबसे आसान और सबसे स्थिर ज्यामितीय आकार त्रिभुज होता है। आप आइए, आप हाँ अपनी चीजों को वहाँ नीचे रख दीजिए। बस बस अपनी आँखें बंद कीजिए और उनकी ओर मुँह करके खड़े हो जाइए। आप जैसे चाहें खड़े हो सकते हैं, बाहें चाहे ऐसी करके या इस तरह, उसी मुद्रा में थोड़ी देर बने रहें, फिर किसी अलग मुद्रा में, फिर अलग मुद्रा में, कैसे भी। जब वो इस तरह से खड़े हों तो मैं चाहता हूँ कि आप उन्हें देखें, एक इंसान की तरह नहीं, बस एक ज्यामितीय आकार की तरह। बस कम से कम ये देखना शुरू कीजिए कि इनमें कितने त्रिभुज हैं। किसी और तरीके से खड़े होइए, किसी दूसरे तरीके से। मैं चाहता हूँ कि आप बस देखते रहें कितने त्रिभुज हैं, कितने त्रिभुज हैं। एक एक खड़े हुए आदमी के इस सरल से आकार को आप कितने त्रिभुजों में बांट सकते हैं? तो अगर आप तीन, चार, पाँच त्रिभुज देख रहे हैं तो उसे 25 बनाने की कोशिश कीजिए। अगर आप 25 देख रहे हैं तो उसे 50 बनाने की कोशिश कीजिए। अगर आप 50 देख रहे हैं तो उसे 500 बनाने की कोशिश कीजिए। इस तरह से इन्हें और ज्यादा और ज्यादा बनाते जाइए। मैं देखूँ तो किसी और तरीके से खड़े होइए।
किसी और तरीके से झुककर खड़े होइए। कम से कम उनकी एक बाह को तो आप पक्का देख सकते हैं। ठीक है। अब धन्यवाद। अच्छा, आपको प्रदर्शन अच्छा लगा?
What you like to perform?
आप, आपको यह समझना चाहिए कि ज्यामिति का सबसे बुनियादी आकार एक त्रिभुज होता है और यह सबसे स्थिर आकार है। सारे चक्र त्रिभुज होते हैं। हर चीज के अंदर मौजूद हर चीज को बुनियादी रूप से आप इसको त्रिभुजों में बांट सकते हैं, हर आकार को और हर रूप को। किसी स्पेस को आप जितनी ज्यादा स्पष्टता से कवर करते हैं, अगर आप इस शरीर को देखें,
If you can fill every millimeter with a triangle, you're beginning to understand the geometry of that particular form.
अगर आप इसके हर मिलीमीटर को त्रिभुजों से भर सकें तो आप उस खास रूप की ज्यामिति को समझने लगते हैं। अगर आपने बड़े त्रिभुज में बांटा तो आप पाएँगे कि शरीर के कुछ हिस्से छूट जाते हैं। हाँ, अगर मैं शरीर को तीन त्रिभुजों में या पाँच त्रिभुजों में बांट दूँ तो कुछ हिस्से छूट जाएँगे, अब उन्हें शामिल नहीं किया जा सकता, और कुछ खाली जगह होंगी जहाँ कुछ नहीं होगा, वो अंदर होंगी। तो अगर मुझे इनके सारे हिस्सों को त्रिभुज के आकार में लाना है तो मुझे इसके लिए एक करोड़ त्रिभुज बनाने होंगे। इसको करोड़ों त्रिभुजों में तोड़ पाने के लिए
To be able to break
आपको इस पर उतना ज्यादा ध्यान भी देना पड़ेगा। अगर आप इसे इस तरह से तोड़ें, आपको यह उतना तकनीकी रूप से करने की जरूरत नहीं है जितना मैं कह रहा हूँ, लेकिन चाहे जैसे भी हो, अगर ऐसा होता है सिर्फ तभी आपकी कल्पना जीवंत हो पाएगी, इतनी कि जब आप किसी चीज की कल्पना करेंगे तो वो बिल्कुल असली जैसी होगी।
This you're doing better.
इस चीज को आप जागते हुए करने से ज्यादा सोते हुए और बढ़िया करते हैं। अगर आप एक फूल या एक आदमी या एक औरत या एक हाथी या एक गैंडे को देखें तो उसे आप अपने सपने में बिल्कुल साफ-साफ देखते हैं, है ना? हम्म? देखिए, सोते समय आप जगे हुए होने से ज्यादा अच्छा कर लेते हैं, यह अच्छी बात नहीं है। अगर आप नींद में अच्छी गाड़ी चलाते हैं तो आप एक खराब ड्राइवर हैं।
हाँ? अगर आप सोते समय एक बेहतर ड्राइवर हैं तो इसका मतलब है जागते समय आप एक भयानक ड्राइवर हैं, है ना? अब यही तो हो रहा है। नींद में आप किसी चीज़ की कल्पना बिल्कुल साफ़ साफ़ कर लेते हैं। ज्यामितीय रूप से आपने इसे बिल्कुल सही देखा है, हाँ या ना? जब आप इस इंसान को अपने सपने में देखते हैं तो ये बिल्कुल वैसी ही दिखती हैं जैसी वो हैं। कभी कभी अगर वो आपको पसंद नहीं है तो वो ऐसी दिखने लगती है, ऐसे। अगर आपको वो बहुत पसंद है तो वो सुंदर होने लगती हैं, जितनी सुंदर हैं उससे भी ज़्यादा। चीज़ें थोड़ा बढ़ चढ़ कर होती हैं, लेकिन ज्यामितीय रूप से कोई संघर्ष नहीं होता। हाँ? वो ऐसे अपना आकार खो नहीं देती। अभी अगर आप कल्पना करने की कोशिश करें तो वो सही रूप में नहीं आती। आप उस आकार को रोककर नहीं रख पाते। इसका मतलब है कि आप सोते समय बेहतर ड्राइव करते हैं। ये अच्छी बात नहीं है, है ना? ऐसा कर पाने के लिए आपको मन के कुछ विशेष मात्रा में अभ्यास करने होंगे। आ, एक या दो में आप ज़्यादा नहीं कर पाएँगे। लेकिन अगर आप ये करना शुरू कर दें, अगर आप समझ जाएँ कि ये कैसे करना है, कम से कम अगर आप इस प्रक्रिया को समझ जाएँ, तो आप इसे कहीं भी कर सकते हैं। आप अपने ऑफ़िस में बैठे हैं, पूरी गंभीरता से काम पर हैं, लेकिन काम कर नहीं रहे हैं। काम नहीं कर रहे हैं। अगर आप कहीं बैठे हैं, कोई चीज़ है, अब आप इस बर्तन को देखते हैं। आप इसे ज्यामितीय रूप से लाखों टुकड़ों में तोड़ सकते हैं और फिर से जोड़ सकते हैं। अगर आप अपने मन को ऐसे अभ्यास कराएँ तो यह ऐसा बन जाएगा कि आप इससे जो चाहे करवा सकते हैं। जल्दबाजी मत कीजिएगा और ये वो या हर चीज़ मांगने मत लग जाइएगा। दुर्भाग्य से ऐसा हो सकता है, लेकिन आप खुद को बड़ी बुरी तरह से अस्त व्यस्त कर लेंगे। तो इसका मकसद अपनी मनचाही चीज़ें पैदा करना नहीं है। ये कुछ हासिल करने के बारे में नहीं है, ये होने के बारे में है। क्या आप इस अनुशासन को कायम रख सकते हैं? ऐसे नहीं कि आपके पास किसी तरह की काबिलियत आई और आपने वो मांगना शुरू कर दिया। वो क्या होता है? एक दशमलव दो अरब डॉलर वाली लॉटरी।
What? Rollerball, huh? Powerball. So Powerball, Powerball, Powerball.
पावर बॉल आ तो सकती है, पर यह आपके ऊपर से लुढ़क कर जा भी सकती है। मैं कह रहा हूँ कि यह उस तरह के मकसद के लिए नहीं है। ये मन पर महारत हासिल करने के बारे में है, ताकि ये आपके मन को पीछे जाने दे, ताकि आप
So that it will you don't spend your
अपना पूरा जीवन बस अपने मन के आईने पर दिख रही चीज़ों को देखने में ना बिता दें। जीवन जो है, आप उसका स्वाद लेना शुरू करें।
Well, we are doing practices already. Shambhavi is a simple and beautiful way to do it.
वैसे हम वो अभ्यास पहले ही कर रहे हैं। शांभवी इसे करने का एक सरल और सुंदर तरीका है। लेकिन मुझे यकीन है कि आप में से कई लोग वहाँ टिक नहीं पाते हैं। लेकिन अगर हम वाकई हर समय वहाँ होना चाहते हैं, तब मन पर थोड़ी महारत से ये अच्छे से होगा। लेकिन जैसे ही आपके पास थोड़ी क्षमता आती है, अगर आपको लगा कि आप लोगों का इलाज करना चाहते हैं, आपके दोस्त को कैंसर है, आप, मैं कैंसर को पलट दूँगा और उसे ठीक कर दूँगा। हो सकता है कि आप ऐसा कर भी लें, लेकिन तब आप अपने लिए और दुनिया के लिए एक तबाही बन जाएँगे, क्योंकि इसे वैसे इस्तेमाल नहीं करना है। इसका मकसद वो बिल्कुल नहीं है। ये बस आपको अपने जीवन में अपने मन से बड़ी किसी चीज़ तक पहुँच देने के लिए है। अभी यही बेवकूफ़ मन ही सब कुछ है।
This bloody stupid mind
आप बस उन्हीं विचार और भावनाओं, विचार और भावनाओं, विचार और भावनाओं का अनुभव करते रहते हैं। ये बस आईने पर बने हुए चित्र हैं। उनका कोई महत्व नहीं है, कोई गहनता नहीं है। ये दो आयामी हैं। बस एक चित्र है। सारा जीवन जीवन की छवि देखने में निकलता जा रहा है।
is going.
ये जीवन जीने का अच्छा तरीका नहीं है, है ना? तो ये एक और ट्रिक नहीं है जो आप दुनिया में करते हैं।
This is not another
ये ऐसी चीज़ है जो आप अपने अंदर करते हैं, ताकि आप मन के पीछे की ओर निकल कर जा सकें। आपकी मन पर पर्याप्त महारत है। अगर आप फोकस करें तो ये छेदों को बड़ा कर देगा और आप जा सकते हैं। खैर, आप में से जिन लोगों के पास इसे करने का और ज़्यादा आसान तरीका है, आप ज़रूर इसे करने के लिए कुछ गोलियाँ और दूसरी चीज़ें गटक रहे होंगे। ये हो सकता है। यही सबसे बड़ी समस्या है।
It may
कभी-कभी ये हो भी सकता है, लेकिन फिर उसके बाद आप अपने मन के छेद को भर नहीं सकते। बस यही एक समस्या है।
यहाँ ये वैसा नहीं है। आप इतने बारीक बन जाते हैं कि आप मन से बाहर निकल जाते हैं। मन को पता भी नहीं चलता कि आप उससे पार निकल गए हैं। इसे उतना सूक्ष्म रखने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। मैंने ये बहुत जल्दी शुरू कर दिया था। मैंने तब शुरू किया था जब मैं साढ़े तीन चार साल का था। इसमें कई कई घंटों तक फोकस करना पड़ता था। मैं नहीं जानता कि आपका जीवन कितना कीमती है। उतना ध्यान दीजिए। अगर आपको लगता है कि ये एक मिनट के लायक है तो एक मिनट। अगर आपको लगता है कि ये एक घंटे के लायक है तो एक घंटा। अगर आपको लगता है कि ये चौबीस घंटे के लायक है तो चौबीस घंटे, जो भी आपको लगे। जो इंसान केवल अपने मन की तस्वीरों को देख रहा है, उसके लिए कुछ नहीं बदलेगा।
पुनरपि जननम पुनरपि मरणम।
पुनरपि जननम, पुनरपि मरणम, अंतहीन चक्र चलता रहेगा, लेकिन बदलेगा कुछ भी नहीं, क्योंकि आईने में कुछ नहीं बदलता। अभी किसके चेहरे की छवि दिखाई पड़ रही है, इससे आईने की क्वालिटी किसी भी हालत में नहीं बदलेगी। आईने के पीछे कौन है? अगर हमें पता होता कि आईने के पीछे कौन है, तब हम हर चीज़ को बदल सकते हैं। तब हम आईने को घुमा भी सकते हैं और इसे पूरा अंदर की ओर मोड़ सकते हैं।